मैं विष्णुकांत तिवारी अपने तमाम भोजपुरी के जितने भी हमारे दर्शक हैं सभी को यहीं से चरण छू के प्रणाम करता हूं। और आज जिस शख्स से आप सभी को मैं रूबरू करवाने जा रहा हूं वो अपनी पहचान का मोहताज नहीं है। भोजपुरी के बहुत अच्छे गीतकार और भोजपुरी में बहुत अच्छे अच्छे गायक जिन्होंने पैदा किया है, गीतकार Muna Mohit जी आज हमारे साथ हैं। तो आइए आप सभी को मैं सीधा Muna Mohit जी से आप सभी को रूबरू करवाता हूं। तो सबसे पहले मैं आपसे पूछूंगा, कैसे हैं आप?
बहुत अच्छा हूँ और नए साल के ढेर सारा शुभकामना। अनुराग फिल्म चैनल के जे भी देख रहल बा ओके हमरा तरफ से बहुत बहुत हार्दिक बधाई शुभकामना बा नया साल के। आ चाहब कि रउआ सब मंगलमय रहे।
मैं अगला सवाल आपसे पूछूंगा, हमारे एक यूट्यूबर हैं Mahesh Pandey जी, वो Khesari Lal yadav के जितने भी फैंस हैं, जितने भी फैंस हैं, भोजपुरी के जितने भी सुनने वाले हैं, उनका कहना है, लाइव आके कुछ दिन पहले भी बोले थे कि खेस जो इस गाने में बोला गया है कि छपरा की छैल छबीली, वो छैल छबीली नहीं बल्कि छैल छबीला बोला गया है और Khesari Lal yadav जी को ही बोला गया है। तो जो ये भड़काऊ बयान दे रहे हैं, भरमा रहे हैं पब्लिक को, खिलाफ कर रहे हैं Ritesh Pandey और Muna Mohit जी के, इसके लिए आप उनको क्या संदेश देना चाहेंगे अनुराग फिल्म्स के माध्यम से?
हम ये उनसे बताना चाहेंगे, यदि कोई भी यूट्यूबर हो उनका, तो मैं अब उनका यूट्यूब चैनल देखा नहीं हूँ कभी, किस चैनल से है, कौन है, क्या है, जो भी है भाई हमारे, अगर इस टाइप की टिप्पणी किए हैं कि वो छबीली नहीं छबीला है, तो वो जो सोच रहे हैं वैसा हमारा सोच नहीं है। वो जिसके लेकर के सोच रहे हैं तो उनका संकुचित सोच है, तो वो अपने आप में परिवर्तन करे, सोचे अच्छा। अगर यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो किसी में नकारात्मक पहलू को मत दिखाइए, सकारात्मक चीज़ को दिखाइए ना। गीत का बहुत सा अर्थ होता है, आप गलत क्यों अर्थ लगा लेते हैं किसी बात को? हर गीतों को आप नकारात्मक हटा करके अच्छाइयों को दिखाइएगा तो भोजपुरी का विकास होगा। आप जैसे लोग, चैनल वाले लोग अगर इतना दूर तक भोजपुरी को बढ़ाने में योगदान किए हैं तो उसमें शिक्षित लोगों का योगदान है, पढ़े लिखे लोग होते हैं। अब अनाड़ी भी आज यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, अपने आप को ये बोलते हैं, किसी के विषय में गलत सलत बोल देते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। उनका यही मेरे तरफ से यही संदेश है कि भाई किसी के बारे में पहले जानिए। अगर बहुत आपको बुरा लगा था तो हमारे हमसे पूछना चाहिए था कि ये गीत किसके ऊपर लिखे हैं।
अगर बहुत आप आहत हैं, आप निराश हैं, दुखी हैं, आप खाना नहीं खा पा रहे हैं गीत सुन करके, आ, तो आप पहले हमसे बात कर लिए होते। चाहे आप अच्छे जो गीतकार हैं और विद्वान हैं उनसे इस विषय में पूछते कि ये गाना क्या सही है या गलत है, तो आपको लोग बता देते। इसी तरह किसी टाइप के मतलब ब्लेम करना Ritesh पांडे जैसा व्यक्तित्व के धनी दिल के नेक इंसान पर आरोप लगाना, ये कहाँ से सही है?